हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है sunlight on a broken column, जिसे Attia Hosain के द्वारा लिखा गया था, जिनका जन्म उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में लखनऊ में हुआ था और उनकी डेथ 1998 में हुई थी। ये एक राइटर, अथर, ब्रॉडकास्टर, जर्नलिस्ट और एक्ट्रेस भी थी। और इस टॉपिक को लिखा गया था नाइनटीन थर्टीज़ में और इसको पब्लिश करवाया गया था फर्स्ट पब्लिश 1961 में और इसका सेटिंग रखा गया है लखनऊ। और इसका थीम है backdrop partition of India. Okay, तो ये जो टॉपिक है ये एक सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है, ठीक है, जिसे collection of short stories Phoenix Fled से लिया गया है। इस टॉपिक में Attia Hosain जो हैं, जिनको खुद इन सारे घटनाओं के बारे में आभास हुआ था, उनके लाइफ में बीता था, परंतु बस एक फिक्शनल काल्पनिक कैरेक्टर लैला को आधार मानते हुए इस टॉपिक को उन्होंने कंप्लीट किया है। ओके, और इस टॉपिक में उस वक्त के culture, tradition, lifestyle of lower class, feudalism, इन सभी चीज़ों को इसमें बताया गया है। और ये जो टॉपिक है इसको टी एस इलियट के एक पोएम the hollow man के सेकेंड स्टेंजा के लास्ट लाइन से लिया गया है। तो चलिए इस टॉपिक को हम लोग समझने से पहले इस टॉपिक के मेन कैरेक्टर्स के बारे में जानते हैं हम लोग। तो हमारा फर्स्ट कैरेक्टर लैला, जो कि 15 इयर्स की एक मुस्लिम लड़की है, अनाथ लड़की है। और अबिदा और मजीदा, जो कि लैला के फुआ लगती हैं, मतलब इनके पापा के बहनें थी। और जहरा, जो कि मजीदा की 17 इयर्स की डॉटर है, 17 साल की एक लड़की है। और इसमें ग्रैंडफादर हैं जो लैला के दादाजी हैं, हामिद लैला के अंकल हैं, और आमिर जो कि लैला के हस्बैंड रहते हैं। तो इस टॉपिक को हम लोग एक एक पार्ट से समझेंगे। सबसे पहले हम लोग लैला के पर्सनल लाइफ तथा फैमिली के बारे में जानेंगे और साथ ही साथ पर्दा सिस्टम के बारे में भी जानेंगे कि उस वक्त पर्दा प्रथा कैसा था। इसके साथ साथ लैला के दादाजी के डेथ के बारे में, उस समय उसका क्या कंडीशन होता है लैला का, इसके बारे में समझेंगे। और फिर उसके बाद लैला जो है वो यूनिवर्सिटी जाती है, कॉलेजेस जाती है और उस वक्त वहाँ का पॉलिटिकल कंडीशन कैसा था इसके बारे में जानेंगे। और इसके साथ साथ हम लोग फिर जानेंगे इसमें उस वक्त जो लोअर क्लास के सर्वेंट थे, वीमेन थी, व्यक्ति थे, उन लोगों के साथ किस तरीके से बर्ताव किया जाता था, उनका कंडीशन कैसा था, इसके बारे में जानेंगे। और फिर जानेंगे लैला के शादी के बारे में, किनसे उनकी शादी होती है। और लास्ट में हम लोग जानेंगे पार्टीशन ऑफ इंडिया के बारे में। तो चलिए हम लोग इस टॉपिक स्टार्ट करते हैं और हम लोग इसे समझते हैं। लैला एक अनाथ लड़की थी जिसके माता-पिता की मृत्यु हो चुकी थी। लैला का जन्म एक अमीर मुस्लिम परिवार में हुआ था।
वह अपने परिवार में दादाजी के साथ रहती थी। चूँकि दादाजी सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे, जिस वजह से परिवार के सभी सदस्य उनका काफ़ी रेस्पेक्ट किया करते थे। साथ ही साथ परिवार में अबिदा और मजीदा नाम की दो महिलाएँ थीं, जो कि लैला की फुआ लगती थी, क्योंकि वे दोनों लैला के मरे हुए पिता की बहनें थी। और जहरा, जो कि मजीदा की सेवनटीन ईयर्स सत्रह साल की बेटी थी। ये सभी महिलाएँ रूढ़िवादी सोच की थी, मतलब ये सभी पर्दा प्रथा का पालन करती थी। पर्दा प्रथा का मतलब होता है किसी भी अनजान लोगों के सामने अपना चेहरा ना दिखाना, या फिर जब कभी भी आपको बाहर जाना हो किसी काम से संबंधित तो आपको बुर्का पहनकर जाना है, मतलब आपको चेहरा किसी के सामने, किसी अननोन व्यक्ति के सामने नहीं दिखाना, हर वक्त घूंघट में रहना है। ओके, इस टॉपिक के शुरू में बताया जाता है कि जहरा की शादी होने वाली रहती है तथा जहरा जो होती है वो एक रूढ़िवादी सोच वाली लड़की होती है। वह पुराने परंपरा, पुराने ख्यालात वाली लड़की होती है, जिस वजह से वो उस माहौल में पूरी तरीके से खुश थी और अपने आप को एडजस्ट कर रही थी। परंतु लैला को वेस्टर्न एजुकेशन मिला था, क्योंकि उसके पिता की इच्छा थी कि लैला वेस्टर्न एजुकेशन प्राप्त करे। जब लैला को वेस्टर्न एजुकेशन मिलता है, जिस कारण से उसे रूढ़िवादी परंपरा, सोच, इन सभी चीज़ को मानने में, अपनाने में काफ़ी ओड महसूस होता है, काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। ठीक है, उसके बाद क्या होता है कि कुछ टाइम के बाद जो लैला के दादाजी होते हैं उनकी डेथ हो जाती है, जिस कारण लैला काफ़ी अकेले पड़ जाती है, क्योंकि दादाजी जो थे वो लैला से बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे। ओके, जिस कारण वो अकेले पड़ जाती है। अब घर का मुखिया जो थे दादाजी वो तो डेथ कर गए, तो उनके जगह पर अब कौन आए? लैला के पापा के बड़े भाई हामिद। तो मुखिया कौन हो जाते हैं? हामिद हो जाते हैं। सारे नियम कानून हामिद के अनुसार परिवार में चलते थे। चूँकि कहने को तो हामिद एक लिबरल मतलब उदारवादी व्यक्ति थे, लेकिन यह वास्तव में उदारवादी नहीं थे, क्योंकि उनके अनुसार घर के सभी सदस्यों को उनके नियमों के आधार पर चलना पड़ता था, मतलब वो जो कहेंगे वही होना चाहिए। तो साफ भाषा में हम कह सकते हैं साफ तरीके से कि मतलब घर के लोगों को ज़्यादा मात्रा में आज़ादी नहीं थी, वे अपने मन की नहीं कर सकते थे। ओके, अब हम लोग इसमें जानेंगे अब कि वो जब यूनिवर्सिटी जाती है, कॉलेज जाती है, तब क्या-क्या पॉलिटिकल कंडीशन होता है, इसके बारे में जानते हैं। ज़्यादा दिन तक पर्दा सिस्टम चला नहीं वहाँ पर, क्योंकि लैला अब कॉलेज पढ़ाई के लिए जाने लगी, जहाँ उसके बहुत सारे दोस्त बने, कुछ रिलेटिव से भी उसकी मुलाकात हुई, जैसे कि उनमें से एक था उनका कज़न असद। ये सभी कॉलेज के फ्रेंड पॉलिटिक्स क्या करते थे, पॉलिटिक्स में भी हिस्सेदारी लिया करते थे, राजनीति में। मतलब कोई व्यक्ति, कोई ब्रिटिश गवर्नमेंट के पक्ष में होता था, उसके पक्ष में बात करता था, तो कोई ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट में बात करता था, उनके खिलाफ में बात करता था। क्योंकि इन सब मामलों में लैला कोई हिस्सेदारी नहीं रखती थी, क्योंकि वह तो अपने व्यक्तिगत आज़ादी के बारे में संघर्ष कर रही थी, मतलब वो अपना फ्रीडम के बारे में सोच रही थी कि वो किस तरीके से अपने करे, अपना फ्रीडम बनाए, अप, अपने मन के अनुसार चले, इन सभी चीज़ों के बारे में वो स्ट्रगल कर रहे थे। जैसे कि इस टाइम पर भारत अपने आज़ादी के लिए स्ट्रगल कर रहा था कि ब्रिटिश से किस तरीके से हम लोग आज़ाद हो जाएं, इसके लिए इंडिया जो है खुद स्ट्रगल कर रहा था। ठीक उसी प्रकार ये जो लैला है ये भी अपने जीवन में खुद के फ्रीडम को पाने के लिए संघर्ष कर रही थी। ओके, अब क्या होता है कि एक बार लैला के अंकल हामिद कॉलेज में चल रहे पॉलिटिकल कंडीशन के बारे में लैला से पूछते हैं, तो लैला बताती है कि उसे इन सब बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मतलब वह पॉलिटिक्स में बिल्कुल भी भाग नहीं लेती। उसे तो बस अपने फ्रीडम के बारे में जानना था, उसके बारे में उसे संघर्ष करना था, अपने फ्रीडम को पाना था, इन सभी चीज़ों पर वह फोकस करती थी। इसके साथ साथ अब वो बताती है कि उस वक्त जो पुअर पीपल थे, सर्वेंट थे, उनका कंडीशन कैसा था। इसके साथ साथ लैला बताती है कि उस टाइम लोगों लोग जो अमीर थे, ठीक है, वे लोग हमेशा गरीब नौकर लोगों को दबाया करते थे, उनसे बस काम निकाला करते थे। एक बार उनके घर में एक नौकरानी की तबीयत काफ़ी ख़राब हो जाती है, तब लैला हेल्प मांगती है कि उसका हेल्प किया जाए, उसकी मदद किया जाए, उसको बचाया जाए, पर कोई इसके लिए घर का व्यक्ति आगे नहीं आता, कोई हेल्प नहीं करता। परंतु फिर भी लैला उस वक्त उस नौकरानी को किसी तरह हॉस्पिटल भेज देती है, परंतु हॉस्पिटल लेट पहुंचने की वजह से उसकी डेथ हो जाती है। इस बात से लैला को काफ़ी आहत पहुंचता है, वो काफ़ी दुखी होती है कि हमारे समाज में किस किस तरीके के लोग रहते हैं, सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए, अपने फ़ायदे के बारे में सोचते हैं, दूसरों का दूसरों के दुख तकलीफ में कोई हिस्सेदारी नहीं करते हैं। इसके साथ साथ <clears throat> वो बताती है उस समय ज़्यादातर जो बातें थी वो पुरुषों की ही चलती थी, वहाँ पर पुरुषों की बातों को ज़्यादा ध्यान दिया जाता था। यदि कोई व्यक्ति किसी महिला को शोषित कर रहा है और वह शिकायत भी करती तो उसके बातों को ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता था, हल्के में ले लिया जाता था, बल्कि उस वक्त उस पुरुष की बातों को ज़्यादा ध्यान दिया जाता था, उसकी बातों को ज़्यादा वरीयता दिया जाता था। मतलब कह सकते हैं कि लड़की की खुशी का अगर यदि बात यहाँ पर कहा जाए तो उसकी बातों पर तो कोई ध्यान ही नहीं देता था, बल्कि सारे नियम कायदे कानून पुरुषों के द्वारा बनाए जाते थे और उन्हीं के अनुसार सारा सिस्टम को चलाया जाता था। मतलब महिलाओं को इसमें दखल अंदाजी करने का कोई अधिकार नहीं था। अब हम लोग जानेंगे लैला के मैरिज के बारे में। कुछ टाइम के बाद लैला को आमिर नाम के एक मुस्लिम लड़के से प्यार हो जाता है, जो काफ़ी गरीब होता है। उस लड़के को लैला के घर वाले बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे। लैला के घर वाले नहीं चाहते थे कि आमिर और लैला का शादी हो, मतलब लैला आमिर से शादी करे। परंतु लैला जो थी इन सभी की बातों को ना मानते हुए, खुद की आज़ादी को मानते हुए वह उस लड़के से शादी कर लेती है और उसके साथ रहने लगती है। कुछ टाइम ठीक ठाक चलता है, उसके बाद क्या होता है, हमारे देश हमारा देश में जब पार्टीशन होता है, मतलब भारत और पाकिस्तान का जो डिवाइड होता है कंट्री का, तो उस टाइम पे बहुत ज़्यादा मात्रा में खून खराबा होता है।
हुड़दंग होता है, मारपीट होता है, लोगों की जानें जाती है। तो उसी दौरान क्या होता है कि आमिर का भी मौत हो जाता है, ठीक है। अब लैला पूरी तरीके से अकेले पड़ जाती है और यह जो नोवेल है ओपन एंडेड समाप्त होती है। मतलब कि अंत में लैला का क्या हुआ, वो कहाँ गई, वो क्या की, इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है और जो नोवेल है वो फिनिश हो जाता है। Thank you.